Hello and welcome back to channel guys, मेरा नाम है Ashish Gaikwad और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दो दिन पहले एक भाई का मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम आया, वो आंध्र प्रदेश से हैं। उन्होंने मुझे क्वेश्चन पूछा, क्या CHO करना, CHO as a job choose करना सही रहेगा या नहीं? और ये चीज़ वो अपने वाइफ के लिए पूछ रहे थे। यही बात इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, क्या Bsc Nursing ke baad CHO करना बेस्ट ऑप्शन है या नहीं। अगर आपको टॉपिक पसंद आ रहा है तो वीडियो को LIKE करें, अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को SCBRIBE करें। अगर आप मेरे साथ बात करना चाहते हो ऐसे टॉपिक्स के रिगार्डिंग, ऐसे डाउट्स के रिगार्डिंग, तो आपको सिंपली नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करना है और हमारे साथ कॉल बुक करना है। जैसे आप कॉल बुक करते हो, हमारे तरफ से आपको कॉल आएगा और आप हमारे साथ बात कर सकते हो। आपके जो भी डाउट हो वो हम क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो हम बात कर रहे हैं क्या Bsc Nursing ke baad CHO as a career, as a job choose करना बेस्ट ऑप्शन है या नहीं। अब इसका आंसर जो है वो अब जब हम वीडियो के एंड में जाएंगे उसमें आपको मिलेगा, उसमें हम डिस्कस करेंगे हाँ या ना, और उसके रीजंस भी वहां पर डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले जो, जो पूरा पोर्शन रहेगा, एंड जो बीच में का जो पार्ट रहेगा, इसमें आपको रीजंस मिलेंगे हाँ या ना के लिए। सो, इस वीडियो को ध्यान से देखिए। अब जब आप BSc Nursing पास आउट करते हो और मानो आपने अभी अभी ट्वेंटी ट्वेंटी टू में BSc Nursing पास आउट किया है और आपके यहाँ पर वैकेंसीज आई है, तो क्या आपने ज्वाइन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो मेरा मानना हमेशा से यही है, अगर आप फ्रेशर हो और आपको BSc Nursing पास आउट होकर आपके पास, BSc Nursing पास आउट होने के बाद आपके पास कोई भी क्लिनिकल एक्सपीरियंस नहीं है, बट आपके यहाँ आपके डिस्ट्रिक्ट में या फिर आपके स्टेट में CHOs की वैकेंसीज आई है, तो आप तभी अप्लाई करिए जब वो आपके डिस्ट्रिक्ट में हो। सेकेंड थिंग, अगर आपको आपका आ, मतलब आप अप्लाई करिए, आप एग्जाम दे दीजिए, क्योंकि एंट्रेंस एग्जाम होगी उसके बेसिस पर ही होगा। और एंट्रेंस एग्जाम होने मतलब अगर आपके डिस्ट्रिक्ट में हो तो एंट्रेंस एग्जाम दीजिए। आ, आ, फिर उसके बाद अगर आपको आपका तालुका मिल रहा है, जब भी काउंसलिंग रहेगी, आपका ब्लॉक मिल रहा है, आपका आपका एरिया मिल रहा है, मतलब 20, 25, 30 या 50 किलोमीटर्स के आसपास एरिया आपका घर से मिल रहा है, तो ही ज्वाइन करिए if you are a fresher. क्यों, आगे जाके आपको समझ में आएगा। अपार्ट फ्रॉम that, मेरा दूसरा जो रिकमेंडेशन या फिर सजेशन या फिर एडवाइस हमेशा से रहता है फ्रेशर्स के लिए कि आप क्लिनिकल एक्सपीरियंस लीजिए, पहले पहले क्लिनिकल एक्सपीरियंस लीजिए तो ही जाकर आप CHO करिए। अगर आपके पास एटलीस्ट सिक्स मंथ्स का भी एक्सपीरियंस रहा तो CHO लेना ठीक रहेगा, क्योंकि क्यों? जब आप CHO बनते हो तो CHO में क्या काम होता है मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि मैं भी एज अ CHO work कर रहा हूँ। सबसे पहले आ, आपको ओपीडी देखना है, yes well and good. OPD में आपको इंजेक्शंस या फिर ये वो चीजें ज्यादा आपको मौके नहीं मिलेंगे, आईवी लगाना या फिर बड़े प्रोसीजर्स देखने को नहीं मिलेंगे, जिसका मतलब है कि जो एक्सपोजर आपको मिलना चाहिए एज अ फ्रेशर, बड़े बड़े केसेस का, बड़े बड़े सर्जरीज का, मेडिकल पेशेंट्स को हैंडल करना, सर्जिकल पेशेंट्स को हैंडल करना, वो एक्सपीरियंस आपको नहीं मिलता यहाँ पर। Family planning operations and all वो होते हैं वहाँ पर, pre operative post operative cases आप देखोगे, लेकिन वो मोस्टली जो एएनएम सिस्टर्स होते हैं वो देखते हैं, तो आपको तो वो एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा। तो BSc Nursing करने के बाद जो चीज़ें आपने लर्न करनी चाहिए यहाँ पर आप सीख रहे हो क्या? नहीं, सिर्फ आपका जो बेसिक नॉलेज है वो आप यहाँ पर यूज करोगे। सेकेंड थिंग, अगर आप फ्रेशर हो तो क्यों नहीं ज्वाइन करना चाहिए? क्योंकि जब आप ओपीडी हैंडल करोगे तो एक तो फ्रेशर्स को most of the time, yes most of the time medicine का उतना ज़्यादा नॉलेज नहीं होता है। For BSc nursing students I am saying freshers, और मोस्टली आपको ये क्लिनिकल नॉलेज ही नहीं है तो फिर ओपीडी देखना थोड़ा डिफिकल्ट रहेगा इनिशियली। तो इस चीज़ का आगे जाके काफ़ी ज़्यादा असर हो सकता है, या फिर आ, किसी को गलत प्रिस्क्रिप्शन गया या फिर कुछ गलत, मतलब काफ़ी कुछ चीज़ें इसके कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। That is another reason कि एज अ फ्रेशर आपको ज्वाइन नहीं करना चाहिए। लेकिन आगे जाके आप सीखोगे, इसको टैकल आउट करने के लिए भी सॉल्यूशन है। उसके अलावा आप यहाँ पर काम क्या करना पड़ेगा, आप जब ओपीडी करते हो तो उसका डाटा आपको फिल करना पड़ेगा। नॉन कम्युनिकेबल डिसऑर्डर्स है, उनकी स्क्रीनिंग सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका काम होता है ना, स्क्रीनिंग करना, oral cancer, breast cancer, cervical cancer, hypertension, diabetes, इन डिसऑर्डर्स को, ये जो नॉन कम्युनिकेबल डिसऑर्डर्स है इनके लिए पेशेंट्स को आपको जो भी पॉपुलेशन दिया है उनको आपको स्क्रीनिंग करना होता है, ये काम आपका होता है। फिर सभी रजिस्टर्स मेंटेन करने आपको होता है, फिर उसके बाद ये डाटा पोर्टल्स पर लिखना होता है। मतलब जो data entry operator kind of job ये हम कह सकते हैं most of the parts in the country. काफी CHOs अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मुझसे रिलेट कर रहे होंगे। If it is true comment करें नीचे, यस it is true. अगर आप ये चीज़ फेस कर रहे हो और इसके अलावा और कुछ चीज़ें फेस कर रहे हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि आप क्या कर रहे हो। शुरुआत में मैंने कहा था जो एक भाई है उन्होंने अपने वाइफ के लिए पूछा था, तो मेरा ये एडवाइस उनसे ये था कि अगर वो अपने तालुका में या फिर अपने डिस्ट्रिक्ट में है तो अच्छा है, क्योंकि जो वर्कलोड है, क्योंकि जो आपको पॉपुलेशन हैंडल करना है, फिर आपके अंदर जो भी आशाज है उनको, फिर उसके बाद आपके एएनएम से आपके एमपीडब्ल्यूज रहेंगे, तो वो सब कुछ चीज़ें आपको हैंडल करनी है। अब CHO एक ऐसा इंसान होता है या फिर एक ऐसे पोस्ट है ना कि जहां पर एएनएम का कुछ पार्ट है, आशास का कुछ पार्ट है, फिर उसके बाद एमपीडब्ल्यूज का कुछ पार्ट है, डाटा एंट्री ऑपरेटर्स का कुछ पार्ट है, तो इनके थोड़े थोड़े रोल्स को कंबाइन करके CHO है। बताने के लिए CHO हेड है, अब करने के लिए मतलब अगर कोई भी मिस्टेक हुई किसको पकड़ना है, CHO. उसके अलावा अगर आप आगे मतलब अगर आपका प्लान है कि मुझे आगे एजुकेशन लेना है, मतलब हायर स्टडीज करना है, तो आप नहीं छोड़ सकते क्योंकि यहाँ पर बॉन्ड दिया होता है। बॉन्ड ब्रेक करते हो तो बॉन्ड ब्रेक करने के लिए आपको कुछ फाइन पे करना होता है, ये भी है। तो अब होता क्या है, एक तो आप आगे नहीं बढ़ सकते हो और आप जहाँ हो वहीं पे हो, सिर्फ थोड़ा कम्युनिटी का जो नॉलेज है वो आपका काम आता है। अब अगर CHO में अगर आप पूरे डेडिकेशन से, पूरे कन्विक्शन के साथ अगर आप काम करो तो one of the finest job. अगर आप हेल्थ डिपार्टमेंट देखो तो ग्राउंड लेवल पर सबसे बेसिक है आपका रूरल एरिया। अगर रूरल एरिया में अगर आप टैकल आउट करो, वहाँ के हेल्थ इश्यूज को अगर आप सॉर्ट आउट करो, तो अर्बन एरियाज में ऐसे भी बड़े बड़े हॉस्पिटल्स अवेलेबल है, हेल्थ फैसिलिटीज अवेलेबल है, तो वहाँ पर ज़्यादा दिक्कत नहीं रहेगी। लेकिन रूरल एरियाज में प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गए तो आपका हेल्थ सेक्टर डेवलप्ड कहलाया जाएगा। तो रूरल एरियाज में ग्राउंड लेवल पर कौन है, आपके आशाज है, एम पी डब्ल्यूज है, ए एन एम से, और उनका हेड कौन है या फिर वो किसके अंडर या फिर कौन मैनेज करता है, वो है CHO. तो CHO एक काफ़ी अच्छे पोस्ट पर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पोस्ट पर है। अगर आप डेडिकेशन के साथ, कन्विक्शन के साथ काम करना चाहते हो, या फिर आपको कन्विक्शन के, अगर आपको कन्विक्शन है कि yes I want to work here, that will be best job for you. But उसके लिए क्या चीज़ें हैं वो भी आपको समझना ज़रूरी है। To work as a CHO you should have a discipline, time पर आना और चीज़ों को परफॉर्म करना। आप यहाँ पर ये नहीं है कि आ, मैंने पिछले वीडियोस में जैसे बताया था कि आप 24/7 ड्यूटी पर होते हो। क्यों? क्योंकि कभी भी रात के कोई मैसेज आ सकता है आपके व्हाट्सएप ग्रुप पे कि कल ये है, मतलब there is no certainty at any instance. जैसे आपके बॉन्ड में भी uh, जो आप बॉन्ड देते हो वहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा कि इमरजेंसी केस में आपको जाना पड़ सकता है। अगर कोई वैकेशन है, मतलब कोई हॉलीडे है, गवर्नमेंट हॉलीडे है, तो अगर कोई इमरजेंसी है then that government holiday won't be holiday for you, you have to be there on your duty. अगर गवर्नमेंट हॉलीडे है और आपका रूटीन इम्यूनाइजेशन डे है वो, तो that won't be your holiday, आपको वहाँ पर इम्यूनाइजेशन के लिए जाना पड़ता है। That's completely fine, no issues. तो वो आपको ध्यान में रखना है and then you have to decide कि क्या सही है क्या गलत है। यहाँ पर मैं अच्छाई या फिर बुराई नहीं गिन रहा हूँ, यहाँ पर मैं सिर्फ जो फैक्ट है वो गिन रहा हूँ। तो एवरीडे डेली ओपीडी आपको करना है, फिर एनसीडी स्क्रीनिंग आपको करना है, फिर उसके बाद आपके ओपीडी का मतलब जो भी ओपीडी केसेस आप देखोगे उसका कुछ परसेंटेज अमाउंट आपको आ, देखना है, फाइंड आउट करना है। जो ट्यूबरकुलोसिस के पेशेंट्स आपको फाइंड आउट करने हैं, केसेस फाइंड आउट करने हैं, प्रिजम्पटिव केसेस फाइंड आउट करने हैं। फिर उसके बाद अगर आपके एरिया में लेप्रेसी जैसे डिसऑर्डर्स है उसके रिगार्डिंग आपको देखना है, इम्यूनाइजेशन के रिगार्डिंग जो इम्यूनाइजेशन होता है वो आपको चेक करना है, रूटीन इम्यूनाइजेशन जो होता है उसको आपको मॉनिटर करना है। उसके अलावा ANC services, school health visit, school health checkup, ये भी आपको करना पड़ता है। देन uh, अगर कोई भी इमरजेंसी आती है उसमें आपको वहाँ पर रहना पड़ता है। फैमिली प्लानिंग रिलेटेड जो सर्जरीज होते हैं वहाँ पर भी आपको रहना पड़ता है। देन फैमिली प्लानिंग के रिगार्डिंग नॉलेज देना, हेल्थ एजुकेशन देना, that is also your work. तो आ, अगर आप सोच रहे हो अब्रॉड में जाना तो मेरा ये मानना होता है कि क्लिनिकल्स में जाइए, CHO में टाइम वेस्ट मत करिए। सेकेंड थिंग, अगर आपको आपके डिस्ट्रिक्ट के बाहर मिल रहा है तो भी I would say फिर से ट्राई करें या फिर क्लिनिकल्स में जाइए। ओनली if आपके स्टेट आपके स्टेट में है, आपके डिस्ट्रिक्ट में है और 100 किलोमीटर्स के कम डिस्टेंस में अगर आपको मिल रहा है, 100 किलोमीटर्स भी काफ़ी ज़्यादा होता है, फिर भी अगर आप आपके फैमिली को छोड़कर बाहर रहते हो इतने डिस्टेंस पे, तो you need your family and your family needs you. In that case अब यहाँ पर मैं इमोशनल चीज़ें यहाँ पर नहीं लेके आऊँगा कि आपका फैमिली इंपॉर्टेंट है तो फिर करियर नहीं करना चाहिए। प्रायोरिटीज़ होती है, आपके प्रायोरिटीज़ आपको डिसाइड करने पड़ेंगे एंड अकॉर्डिंगली मैं जस्ट आपको फैक्ट्स बता रहा हूँ कि ये चीज़ें आगे है, डिसीजन आपके हाथ में है। तो ये जो अभी तक यहाँ पर हमने जो 10-15 मिनट में जो भी डिस्कस किया है ना इस वीडियो में, इन बातों को आप ध्यान से देखिए, गौर करिए और उसके बाद डिसाइड करिए क्या CHO BSc nursing के बाद करना सही रहेगा या नहीं। मेरा ओपिनियन अगर आप लो तो फ्रेशर अगर आप हो, ओनली if आपके ही नज़दीक में है, आपके घर से ज़्यादा दूर नहीं है, आपके घर पे रह रहे हो and then you are going, that's fine. अगर आपका पास अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, क्लिनिकल एक्सपोजर नहीं है, तो I would say मत करिए, क्लिनिकल एक्सपीरियंस लीजिए। अगर आपके पास दो साल तीन साल अच्छा एक्सपीरियंस है और आगे आपका आ, मतलब टीचिंग में जाना या फिर हायर स्टडीज़ लेना आपका अगर प्रायोरिटी नहीं है तो भी that would be a good option. अगर आप सोच रहे हो कि क्लिनिकल मतलब एक्सपीरियंस हो या ना हो या फिर सब कुछ आपका ठीक है, अगर आप सोच रहे हो कि हायर स्टडीज़ मैं कहीं से भी कर लूँगा और कैसे भी कर लूँगा, दैट्स फाइन, फिर भी आप ज्वाइन करिए, आपके लिए सही रहेगा। और अगर आप फुल्ली कन्विक्टेड हो, जैसे मैंने बताया, आप डेडिकेटेड हो सर्विस देने के लिए, तो वो और भी अच्छी बात है। डजेंट मैटर आपका कन्विक्शन है, आप डिटरमाइंड हो या ना हो, जब भी आप as a C H O join करते हो आपका एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है आपके society, not just in your society but पूरे इंडिया के, पूरे कंट्री के हेल्थ सेक्टर में एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल पर आप हो। ऊपर का जो भी, मतलब अगर आप हिरार्की देखो, नीचे से ऊपर, सबसे नीचे आप, आप हो और फिर आपके नीचे एएनएम और अदर स्टाफ्स है, सबसे नीचे आप हो रूरल एरियाज को अगर हम देखें तो। तो अगर आप आपसे ऊपर जो भी है वो जो कुछ भी ऊपर जाएगा, जो कुछ भी डाटा ऊपर जाएगा वो आपके थ्रू जाएगा। तो आपके तरह मतलब सी एच ओ एक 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 सी एच ओ का कलेक्टिव डाटा जाकर एम ओ, फिर टी एच ओ मतलब जो ब्लॉक लेवल ऑफिसर्स होते हैं, फिर उसके बाद डिस्ट्रिक्ट लेवल ऑफिसर, फिर स्टेट लेवल, फिर ये पूरा स्टेट का हेल्थ का जो भी डाटा होता है वो तैयार होता है। इसलिए it's a very important job. So क्या BSc Nursing ke baad CHO करना बेस्ट ऑप्शन है या नहीं, ये इस वीडियो से आपको रीजंस मिलते हैं। और वीडियो को एंड करने से पहले ये जो डिसीजन है कि kya CHO best option है या नहीं, मैं ये डिसीजन आपके हाथ में रखूंगा, you decide it. और आप क्या डिसाइड करते हो, क्या लगता है, ये भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर LIKE करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE करें। अगर आपके कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करिए और वहां पर आप मुझे डीएम कर सकते हो। या सबसे बेस्ट तरीका है आप हमारे साथ कॉल बुक करिए और आप हमारे से कॉल पे बात करके आपके डाउट्स क्लियर करवा सकते हो। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शालोम, शांति और सलाम। Bye bye.